दोस्तों, आप सभी का स्वागत है ABC COACHING यूट्यूब चैनल में। आप लोग कैसे हैं? आशा है कि आप लोग स्वस्थ और मस्त होंगे, अपने बोर्ड एग्जाम की तैयारी ज़बरदस्त तरीके से कर रहे होंगे। आज की इस वीडियो में क्लास 11th आर्ट्स के सब्जेक्ट हिस्ट्री के most important VVI objective question बताने वाला हूं, जो कि आपकी बोर्ड परीक्षा में पूछे जाएंगे। तो सभी छात्र इस वीडियो को अंत तक देखें, बताए गए सभी क्वेश्चन को अपने कॉपी में नोट कर लीजिए, क्योंकि इसी में से सारे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। और आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन को प्रेस करते हुए ऑल पर सेलेक्ट कर लें, ताकि आप लोगों को नोटिफिकेशन मिल पाए। और दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर जरूर करते जाएंगे। तो चलिए दोस्तों क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो देखिए सबसे पहला क्वेश्चन आप हमारे स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, लिखा है कि आज का मानव किस प्रजाति का है। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा हो, होमो इस होमोसैपियंस, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन दिया है कि मानव ने आग पर पकाकर आग पर जो है पकाकर मिट्टी के बर्तन बनाना कब आरंभ किया? तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी नव पाषाण काल में। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए तीसरा नंबर दिया है, निम्न में से कौन पाषाण औजार नहीं है? तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी मिट्टी का बर्तन जो है ये पाषाण औजार नहीं है, यानी कि मृद भांड ये जो है पाषाण औजार नहीं है। इसको अच्छे से याद रखेंगे, रिपीटेड क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन चौथा नंबर दिया गया है कि शिल्पकृतियां क्या है। तो शिल्पकृतियां क्या है दोस्तों? शिल्पकृतियां जो है औजार है, चित्रकारियां है, मूर्तियां या उत्कीर्ण चित्र है। तो इसलिए इसलिए दोस्तों इसका आंसर जाएगा इनमें से सभी, ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन पांचवा नंबर दिया है, निम्नलिखित में से विश्व के प्राचीनतम सभ्यता कौन सी है? तो दोस्तों इसका आंसर जाएगा मेसोपोटामिया। तो देखिए दोस्तों मैंने आपको पहले भी बताया था कि मेसोपोटामिया से रिलेटेड सभी क्वेश्चन को आपको अच्छे से याद रखना है, क्योंकि ये बोर्ड की परीक्षा में जो है सौ फीसदी आपको गारंटी के साथ कहूँगा कि मेसोपोटामिया से रिलेटेड जो है बोर्ड की परीक्षा में क्वेश्चन दिए ही जाते हैं। इसलिए मैं आप लोगों को कह रहा हूं कि मेसोपोटामिया से रिलेटेड सभी क्वेश्चन को आपको जो है धड़ल्ले से याद रखना है, पूरी तरह से जो है हंड्रेड परसेंट को तैयार करके रखना है, ठीक है, ताकि आपकी बोर्ड की परीक्षा में उससे रिलेटेड कोई भी प्रश्न पूछे आपका छूटना नहीं चाहिए। तो चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन की ओर चलें। तो देखिए अगला क्वेश्चन दिया गया है कि बेबीलोन नगर का प्रमुख देवता कौन था? तो दोस्तों बेबीलोन का प्रमुख देवता कौन था दोस्तों? ये हो जाएगा आंसर मर्दुक, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस वर्ष दक्षिण मेसोपोटामिया का सबसे प्राचीन मंदिर की स्थापना की गई? तो दोस्तों इसका आंसर जाएगा तीन हजार ईस्वी पूर्व, ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, मेसो मेसोपोटामिया की प्राथमिक सभ्यता कौन थी? तो देखिए दोस्तों, मैंने आपको पहले बताया था ना कि मेसोपोटामिया से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन आएंगे उनको आपको जो है अच्छे से याद करना है, अच्छे से उनको जो है रिपीटेड करके अच्छे से आपको तैयार कर लेना है, ठीक है। तो मेसोपोटामिया की प्राथमिक सभ्यता कौन सी थी? तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा सुमेरियन सभ्यता, ऑप्शन नंबर ए इसका जो है सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन की ओर चलें तो नवा नंबर क्वेश्चन दिया गया है कि रोम का प्रथम सम्राट कौन था? तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा अगस्टस, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है ईसाई धर्म को रोम का राज्य धर्म किसने बनाया? तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा कॉन्सेंट कॉन्स्टेंटाइन, ठीक है, आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी कॉन्स्टेंटाइन। इसको अच्छे से याद रखेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर चलें तो ग्यारह नंबर क्वेश्चन दिया गया है कि एकल परिवार क्या है? तो देखिए एकल परिवार का मतलब होता है दोस्तों कि आपके माता और आपके पिता और उसके साथ में सिर्फ आपका जो है जिसके परिवार में सिर्फ एक ही बच्चा हो, जैसे एक ये हो गया माता हो गया और एक पिता हो गया और सिर्फ आपकी ये है, तो क्या हुआ एकल ये परिवार कहलाएगा। सिर्फ जो है परिवारों की संख्या तीन हो तो एकल परिवार होगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर आपका क्या हो जाएगा, इनमें से सभी, ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा, ठीक है। यानी कि पुरुष, उनकी पत्नी और उनके बच्चे, तीन हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, इनमें से सभी, ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन है बारह नंबर दिया है कि रोम साम्राज्य का प्रसिद्ध चिकित्सक कौन था? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों हनीवाल, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है कि पैगंबर मोहम्मद की माता का नाम क्या था? तो दोस्तों इसका आंसर क्या होगा आप मुझे कमेंट करके बताएंगे, क्योंकि यह जो है ना प्रीवियस ईयर में भी क्वेश्चन पूछा गया है और ये रिपीटेड क्वेश्चन है और इसके बारे में मैंने आपको पहले भी बताया हुआ है। तो चलिए दोस्तों मैं इसका आंसर ही बता देता हूँ। तो देखिए दोस्तों पैगंबर मोहम्मद का माता का नाम जो था वो अमीना था, ठीक है, इसको अच्छे से याद रखेंगे, ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है इस्लाम धर्म के संस्थापक कौन थे? तो इस्लाम धर्म के संस्थापक थे पैगंबर मोहम्मद, ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है चौथा ल चौथा खलीफा कौन था? तो चौथा खलीफा कौन था जिसकी हत्या गुफा के मस्जिद में हुई थी? तो गुफा के मस्जिद में हुई थी, ध्यान दीजिएगा यहाँ पे गुफा नहीं है, कुफा, कुफा के मस्जिद में हुई थी। तो दोस्तों इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा अली, ठीक है, इसको अच्छे से याद रखेंगे, अली की जो हत्या हुई थी, ठीक। तो यहाँ पे चौथा खलीफा कौन था, अली ही था, ठीक है, इसको अच्छे से याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन सोलह नंबर दिया है कि पैगंबर मोहम्मद का जन्म कब हुआ? तो देखिए दोस्तों आप लोगों को पता होगा इसके बारे में और इसको मैंने पहले भी बताया था। तो इसका जो जन्म क्या कब हुआ था, पैगंबर मोहम्मद का जन्म जो है पाँच सौ सत्तर ईस्वी में हुआ था, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा, इसको अच्छे से याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है कि मंगोल साम्राज्य के संस्थापक कौन थे? तो मंगोल साम्राज्य के संस्थापक थे चंगेज खां। तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा, इसको अच्छे से याद रखें। अगला क्वेश्चन 18 नंबर दिया गया है कि फाइव क्या है, तो देखिए फाइव क्या है आपको ये बताना है, क्योंकि दोस्तों फाइव के बारे में ना आपको जो है बोर्ड की परीक्षा में पूछे जाते हैं, क्योंकि फाइव जो होते हैं वो जागीर को कहा जाता है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी में दिया हुआ है जागीर, यही आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन 19 नंबर दिया है कि चंगेज खां मंगोलों के किस कबीले से संबंधित थे, तो दोस्तों किस किससे जो है संबंधित थे, तो ये आपको यहाँ पे पूछा गया है, तो दोस्तों आंसर हो जाएगा कियात में, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन बीसवां नंबर दिया है कि मंगेलों, ठीक है, मंगेलों का प्रिय पशु कौन था, तो मंगेलों का पूरी प्रिय जो पशु था, सबसे ज़्यादा फेवरेट जो एनिमल था, तो मंगलों का जो सबसे ज़्यादा फेवरेट पशु कौन सा था, ये आपको यहाँ पे पूछा गया है। और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि यह जो है ना काफ़ी इजी क्वेश्चन है, और आपको मैंने बताया हुआ है कि मंगलों का जो सबसे ज़्यादा प्रिय पशु था, फेवरेट एनिमल था, वो था हॉर्स, जिसको हम लोग घोड़ा कहते हैं, ठीक है। Option number A sorry D जो है इसका सही आंसर होगा हॉर्स, इसको अच्छे से याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखिए 21 नंबर दिया गया है कि मंगेलो कौन था, तो मंगेलो जो है मध्य एशिया के जनजाति थे, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन 22 नंबर दिया है कि समांत सामंतवाद की छोटी इकाई क्या है, तो सामंतवाद की जो है छोटी इकाई क्या है, इसका आंसर जाएगा नाइट, ऑप्शन नंबर 20 का सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन 23 नंबर दिया है कि टीथ क्या था, तो टीथ दोस्तों यह जो है टीथ जो है चर्च को दिया जाने वाला एक कर था, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर इसका ए सही आंसर होगा। टीथ जो है, ठीक है, याद रखेंगे, टीथ जो है वो जो चर्च होते हैं ना, चर्च में जो कर दिया जाता है उसी को जो है टीथ कहा जाता है, इसको अच्छे से आप लोग जो है रट लीजिएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि सामंतवाद का अधिक अधिक्रम नहीं था, तो सामंतवाद का अधिक्रम नहीं था, तो इसका आंसर जाएगा किसान, किसान जो था वो अधिकर नहीं था, ठीक है, इसको अच्छे से याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है कि ईसाई धर्म का प्रथम पोप किसे माना जाता है, तो दोस्तों इसका आंसर आएगा ग्रिगोरी, ठीक है, ऑप्शन नंबर आपका ए सही आंसर होगा, ग्रिगोरी, इसको अच्छे से याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखिए 26 नंबर जो है काफी रिपीटेड है, इसको बार बार ये पूछा गया है, इसलिए आप इसको अच्छे, अच्छे से याद रखें, इसको अच्छे से रट लीजिएगा और सभी क्वेश्चन को आपको रट लेना है, ठीक है। देखिए छब्बीस नंबर क्वेश्चन दिया गया है कि पुनर्जागरण किस देश से प्रारंभ हुआ, तो दोस्तों इसका आंसर जाएगा इटली से, ठीक है, ऑप्शन नंबर बीस का सही आंसर होगा। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन दिया गया है कि पुनर्जागरण काल की प्रमुख मूर्तिकार कौन था, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा माइकल एंजेलो, ठीक है, माइकल एंजेलो था, ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। 28 नंबर क्वेश्चन की ओर चलें तो देखिए यहाँ पे 28 नंबर क्वेश्चन दिया गया है कि फ्रांसीसी क्रांति कब हुई थी। देखिए ये तो मैट्रिक वाले भी विद्यार्थी जानते हैं, जो एट क्लास में है उसको भी ये पता होगा कि फ्रांसीसी क्रांति जो है कब हुई थी। तो दोस्तों आप मुझे कॉमेंट करके बताएंगे और मैं इसका आंसर तो बताऊंगा ही, लेकिन सबसे पहले आप मुझे कॉमेंट करके जरूर बताएं। तो देखिए दोस्तों इसका आंसर क्या होगा कि फ्रांसीसी जो क्रांति हुई थी वो हुआ था सत्रह सौ नवासी ईस्वी में, तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा।
अगला क्वेश्चन दिया गया है, किस वर्ष वास्को डी गामा कालीकट पहुंचा? तो किस वर्ष जो है वास्को डी गामा जो है कालीकट पहुंचा था? तो दोस्तों इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में, ठीक है, इसको अच्छे से रख लीजिए। अगला क्वेश्चन है कि भारत की खोज किसने की? तो देखिए दोस्तों ये तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है और ये रिपीटेड भी क्वेश्चन है, इसलिए आपको इसको अच्छे से याद रखना है, क्योंकि भारत की खोज जो है किसने किया था? वास्को डी गामा में ही, वास्को डी गामा ने ही किया था। चौदह सौ अंठानवे ईस्वी के दशक में जो है वो जो है कालीपट पहुंचा था, ठीक है, और वास्को डी गामा ही थे जो कि भारत की खोज की थी। इसको अच्छे से याद रखेंगे, भारत की खोज किसने की थी? वास्को डी गामा ने, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि डिवाइन, डिवाइन, ठीक है, डिवाइन कॉमेडी किसने लिखा? तो डिवाइन कॉमेडी जो है किसने लिखा था? तो ऑप्शन नंबर बी इसका आंसर आएगा दांते ने, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी, इसको अच्छे से याद रखें। अगला क्वेश्चन बत्तीस नंबर दिया गया है, अगला क्वेश्चन बत्तीस नंबर दिया है कि धर्म सुधार आंदोलन का जन्मदाता कौन है? तो दोस्तों इसका आंसर होगा Martin Luther, option number A इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है औद्योगिक क्रांति किस देश से प्रारंभ हुई? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इंग्लैंड से, ठीक है, इसको अच्छे से आप लोग याद रखें। अगला क्वेश्चन चौंतीस नंबर दिया है कि सर्वप्रथम भाप के इंजन का आविष्कार का श्रेय किसे जाता है? यानी दोस्तों सर्वप्रथम जो है भाप का जो इंजन जो आविष्कार किया गया उसका जो है पूर्ण रूप से क्रेडिट जो है किसे दिया जाता है, किसे का, किस पर जाता है? तो दोस्तों ये आंसर आपको जो है बतानी है। तो दोस्तों इसका आंसर क्या हो जाएगा? जेम्स वाट को, ठीक है, जेम्स वाट ने ही सबसे पहले जो है भाप के इंजन का जो है आविष्कार किया है, ठीक है, इसको अच्छे से याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है कि सर्वप्रथम राष्ट्रीय बैंक की स्थापना जो है कहाँ हुई थी? तो दोस्तों सर्वप्रथम जो है राष्ट्रीय बैंक की स्थापना जो है वो इंग्लैंड में ही हुआ था, ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन छत्तीस नंबर दिया गया है कि छापाखाना का आविष्कारक कौन था? तो इसका आंसर हो जाएगा option number A you Gutenberg, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा, गुटेनबर्ग ने ही छापाखाना का आविष्कार किया था, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन सैंतीस नंबर दिया है कि ऑस्ट्रेलिया की खोज किसने की थी? तो ऑस्ट्रेलिया की खोज जो है वह दोस्तों option number B captain Cook ने की थी, ठीक है, इसको अच्छे से याद रखेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए अड़तीस नंबर दिया है कि कोलंबस कहाँ का निवासी था? तो कोलंबस जो है कहाँ का निवासी था ये सवाल पूछा गया है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है और रिपीटेड क्वेश्चन भी है। तो कोलंबस जो दोस्तों यह जो है ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा इटली का जो है निवासी था, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन उनचालीस नंबर दिया है कि ओवेल तस्मान के न्यूजीलैंड की खोज कब की? तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी सोलह सौ बयालीस ईस्वी में, ठीक है। चलिए इसको अच्छे से याद रखें। अगला क्वेश्चन दिया है कि क्यो मिन, मिनतांग पार्टी का स्थापना या संस्थापक कौन था? सॉरी, यहाँ पे क्वेश्चन ऐसा दिया गया है कि यहाँ पे दिया है कुओमिंतांग पार्टी का संस्थापक कौन था? तो दोस्तों इसका आंसर जाएगा doctor Sun Yat Sen, option number B इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है चीनी क्रांति कब हुई? तो इसका आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर ए 1911 ईस्वी को। इसको अच्छे से याद रखेंगे क्योंकि ये रिपीटेड क्वेश्चन है और इस बार 100% बोर्ड की परीक्षा में दिए जाएंगे। अगला क्वेश्चन है जापान आने वाले पहले यूरोपियन कौन थे? तो दोस्तों इसका आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा पुर्तगाली, ठीक है, इसको अच्छे से याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन 43 नंबर दिया है कि क्योटो का नया नाम क्या था? तो क्योटो का पूरा नाम क्या था दोस्तों और उसका नया नाम क्या था? तो सबसे पहले तो क्योटो जानते ही हैं और क्योटो का जो है नया नाम, ठीक है, क्योटो का न्यू नेम क्या था? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि ओसाका था, ठीक है, याद रखेंगे ओसाका, ठीक है, ओसाका यहाँ पे लिखा हुआ है तो ओसाका ही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है सर्वप्रथम अफीम युद्ध के बाद कौन सी संधि संपन्न की गई थी? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी नानकिंग संधि, ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है कि अमेरिका ने किस वर्ष जापान पर परमाणु बम गिराया? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा 1945 ईस्वी, ठीक है, याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पे मेसोपोटामिया से ही रिलेटेड दिया गया है। तो देखिए मेसोपोटामिया कहाँ है? तो देखिए दोस्तों ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है और मैंने कहा था ना कि बार बार क्वेश्चन इस तरह से पूछे जाएंगे। और देखिए मेसोपोटामिया कहाँ था? तो दोस्तों आपको पता होगा कि मेसोपोटामिया जो है वो इराक में था, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर आपका जो है ए से आंसर होगा इराक। मेसोपोटामिया कहाँ है? तो इराक में है, याद रखेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन 47 नंबर दिया गया है कि चीन किस महादेश में स्थित है? तो चीन जो है किस महादेश में स्थित है? तो इसका आंसर हो जाएगा एशिया महादेश, ठीक है, याद रखेंगे एशिया महादेश में ही चीन स्थित है। अगला क्वेश्चन है कि वर्तमान समय में हड़प्पा, हड़प्पा जो है किस देश में स्थित है? तो हड़प्पा जो है किस देश में स्थित है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? पाकिस्तान में, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। हड़प्पा सभ्यता जो है अभी पाकिस्तान में है। हड़प्पा जो है किस देश में है? पाकिस्तान देश में है, ठीक है, याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है जापान कहाँ स्थित है? तो जापान जो है वो एशिया में ही स्थित है, एशिया महादेश में ही स्थित है, ठीक है, याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है कि मक्का कहाँ है? तो मक्का जो है सऊदी अरब में है, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। दोस्तों इतिहास के जो है मैंने आपको जो है पचास क्वेश्चन बताए हैं, पचासों क्वेश्चन को जो है आप अच्छे से रट लीजिएगा क्योंकि इसी से जो है आपकी बोर्ड की परीक्षा में काफ़ी सारे क्वेश्चन दिए जाएंगे। इसलिए दोस्तों मैं बार बार कहता हूं कि आप जो है वीडियो को अंत तक देखना और बताए गए सभी क्वेश्चन को आप अपने कॉपी में नोट कर लीजिए। दोस्तों I hope कि इस वीडियो में आप लोगों को अच्छे से मैंने आपको बताया हुआ है और आपको जो है अच्छे से सारे क्वेश्चन की जानकारी मिल गई होगी। और दोस्तों आपको अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करेंगे। चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन को प्रेस कर।